तो दोस्तो स्वागत है आपका track and play यूटूब चैनल पे और आज हम आपके लिए वीडियो लेके आये हैं Solid S2 SF810 की unboxing की यह दोस्तो एक satellite meter है तो आज हम इस product की unboxing करेंगे इस वीडियो में और मैं आपको बताऊँगा कि इस product में आपको क्या क्या खास चीज देखने को मिल सकती है या किस तरह से ये product आपके लिए helpful सावित हो सकता है तो चलिए शुरू करते हैं और दोस्तो वीडियो शुरू करने से पहले आप सबसे में request करना चाहूँगा अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है या फिर आप हमारे चैनल पे नए आए गया है और ये वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज सबसे पहले हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लिजे और सब्सक्राइब बटन के साथ जो आपको एक बैल आइकन देखेगा उसको भी प्रेस कर लिजे ताकि जब भी मैं इस चैनल पे नई वीडियो अप्लोट करूँ तो आपको नौटिफिकेशन्स मिल सके तो दोस्तों सबसे पहले इस प्रोडक्ट के बॉक्स की बात करते हैं तो यहां पे लिका है तो दोस्तों यह साटलाइट मीटर एक बॉक्स की तरह काम करेगा जैसे कि माल लीजए आपको इस सेटलाइट रैक करते हैं और उसके बाद आपको दुवारा से आपके सेटव बॉक्स के पास जाना पड़ता है, फिर बहाँ पे स्कैनिंग करने पड़ती है, आप देखना पड़ता है कि जो भी आप पैकेज स्कैन कर रहे हैं सैटलाइट पे, वो पैकेज आपको रिसीब हुआ है, या फिर नहीं, तो इसलिए यह सैटलाइट मिटर काफ़ी हलफू साबित हो सकते हैं आप सब के लिए, तो इस सैटलाइट मिटर में एक खास बात यह है कि इसमें आप TP भी दे सकते हैं, जी हाँ दोस्तों आपने सही सुना, इस सैटलाइट में, जैसे ही आप ट्राइकी करेगे, उसके बाद, जो भी सिगनल आपको जितने भी सिगनल बहां पर मिलते हैं सेटलाइट उस सेटलाइट पर तो बहां पर उसी सिगनल पर या पिर उनी सिगनल पर जितने भी आपको चैनल्स मिलते हैं वो आप इसी सेटलाइट मेटर पर चेक भी कर सकते हैं और वो आप फ्रीटु एर भी या फिर सैटलाइट मीटर की अगर स्पेसिफिकेशन की बात करें तो यहां पर आपको 4.3 इंच का हाई-डैफिनेशन TFT LCD स्क्रीन मिलता है मतलब आपको 4.3 इंच का हाई-डैफिनेशन HD यहां पर स्क्रीन मिलता है और साथ में आप डिस्क्यूसी सी 1.0 और 1.1 और साथ मैं 1.2 USALS को भी ये स्पोर्ट करता है मतलब आपने को डिस्क्यूसी सीच लगा के रखा है इसके ज्यादा सैटलाइट आपने ट्रैक करके रखे हैं तो बहां भी ये सैटलाइट मेटर आपका काम करेगा और मल्टी मीडिया प्लेस पोर्टेड भी है मल्टी गोल ओस्टी फॉर वर्ल्ड यूज के लिए भी है USB 2.0 इंटरफिस अवेलबल फॉर साथ वर अप्डेट के लिए भी है मतलब अगर आप साथ वर अप्डेट करना चाते हैं सैटलाइट मेटर का तो आपको USB 2.0 का यहां पर इस पोर्ट मिलता है जहां पर पैनरेबल गाके इस साथ वर के साथ वर को अप्डेट कर सकते हैं तो दोस्तों यहां पे हम सबसे पहले इस बॉण्ट को ओपन कर लिते हैं जो हमें सैटलाइट मेटर मिला है वह किस दर्खते है और कैसी उसमें फंक्शन मिलते हैं उस ने पर जीर सेटब एत लिक वर नए तो जो भी आपने ही एक सेटलाइट मेटर मिल जाता है तो यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते है menu का बटन है, exit का बटन है, TV, radio का बटन है और recall का बटन है और साथ में यहाँ पे आपको power on off का बटन मिलता है और lamp का बटन भी मिलता है साथ में आपको LED torch यहाँ पे मिल रही है और साथ में यह आपको दो यहाँ पे speaker के लिए option दिये गए है मतलब इन बैस में inbuilt speaker भी आपको मिल जाएगा तो जिसकी help से जब आप free to air को यह चैनल देखते हैं इस meter में और अगर inside की बात करने हो मिलता है अपको dc out के मिल जाता है और उसके बाद आपको dc out मिल जाता है और 7 आपको एक port मिलता है जो DC in है आपकी वो आपको port यहां पे लगाना है आपका और इससे आपका जो satellite meter है यह charge हो जाएगा तो सबसे पहले तो हम इस satellite meter को on कर लेते हैं तो यहां पे सबसे नीचे यहां पे है power button, power button को जैसे हमने long press किया तो byset के नाम से यह screen पे आप देख सकते हैं कि byset यहां पे हो चुका है और no signal यहां पे बता रहा है जैसा कि आप यहां पे देख सकते है menu button है menu button को जो हम press करेंगे तो यहां पे आपको बहुत सारे option मिल जाएंगे जैसे कि installation हो गया, channels हो गया, finder हो गया, setting हो गया, internet हो गया, utility हो गया, फिर media हो गया, तो सबसे पहले हम बात करेंगे installation की तो installation में आपको जैसा कि आपके पगरिया और solid के box में interface मिलता है, बैसा ही सेम यहां पे आपको देखने को मिल जाएगा, जैसे कि antenna setting हो गई, motor setting हो गई, satellite list हो गई, या फिर TP list हो गई, तो antenna setting में जाके जैसे कि आपने को satellite track कर लिया, उसके बाद मा लीजे मैंने nile set यहां पे track किया है, तो nile set में जो भी मैं यहां पे scan करना चाहूँगा, या satellite scan करूँगा, या फिर blind scan करूँगा, या फिर TP scan करूँगा, या फिर super blind scan जो दोस्तों आपको solid के box में देखने को मिल जाता है, super blind option के साथ, इस meter में आपको देखने को मिल जाएगा, और अगर बात करें satellite list की तो यहां पे already आपको बहुत सारे satellite यहां पे देखने को मिल जाएंगे, जो already इसमें feed हैं, तो आपको नया अपना satellite अड़ करने की जरूरत नहीं है, या फिर आप इसके अलाबा कोई नया satellite अड़ करना चाहते हैं, बो भी आप कर सकते हैं, और थार्ड option के अगर बात करें, तो फोर्थ option के अगर बात करें, तो यहां पे टीपी लिस्ट नाम का भी या जो टीपी होती है, उनके भी लिस्ट यहां पे देखने को मिल जाएंगी आपको, तो जिसमें अगर आप नहीं टीपी को याड़ करना चाहते हैं, तो भी आप कर सकते हैं, और बात करें अगर द और दोस्तों बात करें हैं, थाडर ओप्शन की जो कि मेन फीचर है, सेटलाइट फिंडर का यहां पे फाइंडर आपको ऑप्शन मिल जाएगा, फाइंडर में आप को जैसे ही यहां पर जाएगे, जैसे सबसे उपर आपको नाईल सट दिख रा है, फिर उसके बाद हाट व बाद आप tracking कर सकते हैं और यहां पर आपको टीपी चेंज करने का अप्शन मिल जाता है जैसे मुझे यह तीपी अगर चेंज करने है तो यहां पर information में जाके इस meter की जो भी detail है वो आपको मिल जाएगी और अगर दूसरे option की बात करने है system में तो system में यहाँ पर आपको date setting मिल जाएगा time setting मिल जाएगा software upgrade मिल जाएगा अगर आप इस satellite meter का software upgrade करना चाहते हैं तो आप इस option की help से software जो है वो upgrade कर सकते हैं और factory reset option भी यहाँ आपको मिल जाएगा और third option यहाँ पर आपको setting का मिल जाएगा जहाँ पर आपको language change करने का option मिलेगा audio video setting होगी OSD setting होगी network setting होगी या फिर other में आपको power supply on off का भी button यहाँ पर मिल जाएगा तो चलिए next की बात करते हैं next आपको यहाँ पर internet option मिलता है internet में आपको IPTV मिल जाएगा weather मिल जाएगा YouTube यूटूब भी इस meter में आप एक्सेस कर सकते हैं weather भी कर सकते हैं तो IPTV option भी आपको इस meter में मिल जाएगा जिसमें आप IPTV जो भी channels होते हैं वो देख सकते हैं और यहाँ पर दोस्तों एक positive point मुझे यह लगा कि import channels मतलब जो भी हम बहुत जारे आसे देखते हैं हमारे दोस्त होते हैं जो बोलते हैं कि हमारे box में IPTV option तो है पर हम कोई file import नहीं कि रखेंगे या फिर अपना memory card लगा कि रखेंगे तो उसमें जो भी हमारी M3U file होगी M3U file होगी वो आप import करके अपना IPTV यहाँ पर देख सकते हैं और अगर बात करें next की तो यहाँ पर utility आपको option मिल जाता है utility option में जाकि आपको timer setting PBR management और Wi-Fi key setting तो अगर Wi-Fi में जाऊंग यहाँ पर connect होगा तभी यह option show करेगा उसके बाद की setting में जाऊं तो की setting में दोस्तों आपको यहाँ पर 20 की option मिल जाता है power view का मिल जाता है power view AU का option मिल जाता है in the sense कि अगर मा लीजे कि आप 76 जो app star है आपका वह अगर track कर रहे हैं यह track आपने कर लिया उसके बाद आपको power view में जाके power view के जो भी उसकी keys होगी उस channel की यह उस package की तो यहाँ पर आप डालके वो channel जो है वो इसी satellite meter में आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको बिसकी का भी option मिल जाएगा जिसमें बहुत सारे package ऐसे होते हैं जो बिसकी पर चलते हैं तो बो भी आप इस satellite meter में देख सकत जाता है अगर आपके pen drive में कोई media files हैं जैसे की videos हैं या फिर music है या फिर पिक्चर बगए रहा है तो भी आप pen drive की help से यहाँ पर pen drive अपना मतला attach कर सकते हैं उसके बाद आपका जो pen drive का पूरा data होगा वो यहाँ पर आपका शो हो जाएगा तो दोस्तों यह थी हमारी unboxing video satellite finder meter के बारे में और अगर box की बात करनों तो box में आपको दोस्तों यहाँ पे एक power adapter मिल जाता है जो की power supply के लिए satellite meter को charge करेगा और साथ में आपको एक cable मिल जाएगी जो आपकी HDMI cable होगी जो आपको मैंने पहले बताया था यहाँ पे HDMI port है तो HDMI port जो है बहाँ पे आप इस cable को plug-in करेंगे और दूसरा जो port है इसका उसको अपने या तो आप टीवी में connect कर सकते हैं या फिर जहां भी आप इसको HDMI cables के थ्रू कनेक्ट करना चाते हैं इस meter को बहाँ पे आप कर सकते हैं और अगर बात करें तो यहाँ पे cable jointer आपको साथ में मिल जाएगा in the sense कि यहाँ पे तो यह थी हमारी छोटी सी unboxing वीडियो की चैनल पर तो दोस्तों उमीद करता हूँ आपको आज की वीडियो पसंद आई है अगर आपको पसंद आई है तो इसको लाइक करिए शेर करिए अपने सारे दोस्तों के साथ और अभी तक अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं झाल नहीं